नमस्कार मित्रों, आज का हमारा विषय है आप में से जो भी लोग अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के टी नाम वाले जातक हैं, तो टी नाम के लोगों को किस उम्र में शादी करनी चाहिए ताकि आपका दाम्पत्य जीवन मधुर, रोमांचक और मजबूत हो सके। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। लेकिन सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, Yt_Purushottam को सब्सक्राइब कर देना है और उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानेंगे कि जो भी टी नाम के जातक होते हैं उनका स्वभाव कैसा होता है, वो लोग आखिर होते कैसे हैं। मित्रों, इस नाम के लोग शंकालु प्रवृत्ति के होते हैं। इनके मन में हमेशा शंका का बीज जन्म लेते रहता है। कोई भी इंसान है तो उस इंसान के बारे में ये अपने मन में हमेशा कोई ना कोई विचार उत्पन्न करते रहते हैं। शंका उत्पन्न होने की प्रवृत्ति इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती है। छोटे मोटे मुद्दों पर भी ये अपने शंका को जन्म देते हैं और ये इनकी बहुत बड़ी कमजोरी होती है। इस नाम के लोग छोटी मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा क्रोध कर जाते हैं और अपने क्रोध पर कभी भी अपने जीवन में काबू बिल्कुल भी नहीं कर पाते हैं। अपने क्रोध के कारण ये लोग हमेशा अपने जीवन में अपने आप को नुकसान में बहुत ज़्यादा झोंक देते हैं। क्रोध के वजह से इनको अपने जीवन में परेशानी का सामना, समस्या का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। आप क्रोध कहाँ कर रहे, किस जगह पर कर रहे हैं और उस क्रोध का प्रभाव आपके जीवन में क्या पड़ेगा, इन चीज़ों को सोचे विचारे बिना ही ये अपने क्रोध को बाहर निकलने देते हैं और इस कारण से इनको अपने जीवन में समस्या का सामना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। इन लोगों में एक और बहुत बड़ी कमजोरी होती है और वो कमजोरी क्या है कि इनके अंदर स्वार्थ की भावना बहुत ज़्यादा होती है। स्वार्थ कैसे पूर्ति करना है, अपने काम को कैसे पूरा करना है, अपने काम को पूरा करने के बाद सामने वाले व्यक्ति को कैसे खुद से दूर करना है, इन चीज़ों पर भी इनकी पकड़ बहुत ज़्यादा होती है और ये भी इनके जीवन में बहुत बड़ी कमजोरी होती है। इस नाम के लोग हमेशा अपने जीवन में प्रशंसा के भूखे होते हैं। कोई भी व्यक्ति अगर इनकी तारीफ़ कर देता है तो तारीफ़ सुनने के बाद ये उसके लिए कोई भी कीमत चुकाने को रेडी होते हैं और ये भी इनके अंदर में एक बहुत बड़ी कमी होती है। ये तो कमी हो गई। अब जानते हैं इनके गुण के बारे में। इनमें गुण क्या होता है? ये लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा उदार होते हैं। कोई भी व्यक्ति है जिसको हेल्प चाहिए तो सहायता करने में भी ये लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा आगे रखते हैं। इस नाम के लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा निर्भीक होते हैं, किसी भी इंसान से डरते नहीं हैं। अगर सही को सही कहना है तो सही को सही कहते हैं, चाहे सही कहने का परिणाम कुछ भी क्यों ना भोगना पड़े। और ये इनकी बहुत बड़ी ताकत होती है। इस नाम के लोग आमतौर पर हमेशा अपने जीवन में सबों की सहायता करते हैं और सबों की सहायता करके बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो जाते हैं। इनके समाज में जो आस पड़ोस के लोग होते हैं वो इनका सम्मान बहुत ज़्यादा करते हैं। कुछ लोग इनका फ़ायदा भी उठाते हैं, लेकिन कुछ लोग वाकई में इनका सम्मान कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करते हैं।
इस नाम के लोग अपने मित्रों पर, सगे संबंधियों पर, रिश्तेदारों पर में बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं और अपने भरोसा को बनाए रखने के लिए ये कोई ना कोई ऐसा काम करते हैं जिससे इनका भरोसा बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है। टी नाम के लोग जन्म से ही बहुत तेज होते हैं, इनकी बुद्धि बहुत ज़्यादा शातिर होती है। इस नाम के लोग हमेशा अपने आप को सुर्खियों में रखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर कोई भी ग्रुप है, मान लो ग्रुप में दस लोग हैं, तो उस ग्रुप को लीड कैसे करना है, उस ग्रुप का नेता कैसे बनना है, ये गुण इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती है। टी नाम वाले लोग स्वभाव से बहुत दयालु होते हैं, इनके अंदर में करुणा का भाव बहुत ज़्यादा होता है और इनका स्वभाव बहुत ज़्यादा सरल होता है। इनके आसपास में जो भी लोग होते हैं वो आसपास में रहकर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, बहुत प्रसन्न होते हैं और वो इनका सम्मान कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करते हैं। इसके अलावा जानते हैं कि शादी के दृष्टिकोण से आपकी सही उम्र क्या होगी। मित्रों, शादी के दृष्टिकोण से अगर आप 27 के बाद और 30 वर्ष के भीतर में शादी करते हैं तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा सुखद और रोमांचक होगा और आपको अपने जीवन में परेशानी का सामना बिल्कुल भी नहीं करना होगा। आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा रोमांचक और मजबूत होगा। तो मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।